Welcome dear मैं फिर से स्वागत करता हूं सभी लोगों का राइज स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग एक बेहतरीन कैलेंडर का टॉपिक, एक बेहतरीन कैलेंडर कंसेप्ट को डिस्कस करेंगे डियर। तो आप सभी लोग का स्वागत करता हूं राइज स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और आप इन कैलेंडर के क्वेश्चंस के आंसर सेकंड्स में दे पाएंगे, ये ताकत आपको मैं जनरेट कर दूंगा dear all. So very very thank you dear all, आप सभी लोग का धन्यवाद इस सेशन में जुड़ने के लिए। हम अपने शानदार सेशन को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम अजित कुमार मिश्रा, मुझे यहां पे 15 प्लस सालों का अनुभव है जो कि मैं आपसे शेयर करने आया हूं डियर। सो क्या आप सभी लोग एक्साइटेड हैं इस शानदार क्लास के लिए? जल्दी से तैयार हो जाइए डियर, फटाफट से। सो बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट को सीखेंगे डियर हम लोग। कैलेंडर के इस तरह क्वेश्चन को कैसे किया जाए, सेकंड्स में आंसर लाया जाए, ऐसा क्या हो सकता है डियर। तो ध्यान से क्वेश्चन को रीड करो डियर। तो आपसे बोल रहा है कि 1 जनवरी 2018 को मंडे था, तो बताइए 31 दिसंबर 2018 को क्या होगा। तो याद रखने की एक बात है, कंसेप्ट याद रखने की बात है, अगर मैं किसी नॉर्मल साल की बात करता हूं, अगर मैं किसी नॉर्मल साल की बात करता हूं तो उस साल में, उस साल का जो पहला दिन होगा, उस साल का जो पहला दिन होगा वही उस साल का आखिरी डे होगा। मतलब First डे है ना dear, first day and last day हमेशा सेम होगा अगर मैं एक नॉर्मल साल की बात कर रहा हूं। और अगर मैं एक लीप ईयर की बात करता हूं, अगर मैं एक लीप ईयर की बात करता हूं, ऐसा साल जो 4 से डिविजिबल है, उसलिए उस, उस साल में जो पहला दिन होगा है ना डियर, जो First डे होगा उसमें जब प्लस वन करेंगे तो हमारा Last Day आएगा। That is very very important concept और सेकंड्स में आंसर आएगा डियर आपका। यहां 2018 एक नॉर्मल साल है क्योंकि ये 4 से डिविजिबल नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये नॉर्मल साल है। तो ये साल का पहला दिन दिया है 1 जनवरी हमेशा साल का पहला दिन होता है और 31 दिसंबर हमेशा साल का आखिरी दिन होता है। सो अगर साल का पहला दिन मंडे है तो साल का आखिरी दिन भी मंडे होगा। सो यस, इस सवाल का सही जवाब ए ऑप्शन। तो अगर कोई नॉर्मल साल है तो पहला दिन और आखिरी दिन सेम होगा, और अगर कोई लीप ईयर है तो पहले दिन में एक जोड़ोगे तो आखिरी दिन आएगा डियर। अब 2001 18 तो एक नॉर्मल साल था, इसका मतलब साल का पहला दिन 1 जनवरी 2018 और 31 दिसंबर साल का आखिरी दिन 31 दिसंबर 2018 सेम डे में होंगे। अगर ये मंडे है तो ये भी मंडे होगा। Got it dear all. तो ऐसे क्वेश्चन के आंसर सेकंड्स में आएंगे। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से दो डियर, फटाफट से। अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो जो साल का पहला दिन है, वैसे ये साल जो है वो एक लीप ईयर है, और अगर कोई लीप साल है, अगर कोई अधिवर्ष है, लीप ईयर है, तो उसका जो साल का पहला दिन होगा, जो साल का पहला दिन होगा फ्राइडे है, तो जो लास्ट डे होगा 100% जो लास्ट डे होगा वो मेरा First डे प्लस वन होगा 100%। जो लास्ट डे होगा वो हमेशा First डे प्लस वन होगा। तो यहां First डे जो है वो फ्राइडे है, तो फ्राइडे प्लस वन करेंगे, सो यस ये सैटरडे होगा। एब्सोल्युटली सर, आ, साल का जो आखिरी दिन होगा, मतलब 1 जनवरी 2016, मतलब पहला दिन साल का, ये सता, ये एक लीप ईयर है डियर, इसका मतलब साल का पहला दिन अगर फ्राइडे है तो 31 दिसंबर मतलब साल का आखिरी दिन 31 दिसंबर 2016, पक्की बात है फ्राइडे प्लस वन मतलब सैटरडे होगा। सो यस, इस सवाल का भी सही जवाब A option, Saturday is my correct answer. Got it dear all? जल्दी से इस सवाल का आंसर फटाफट से दो डियर, सेकंड्स में आंसर चाहिए डियर हमको। ध्यान से देखिए जरा, साल का पहला दिन हमारा वेडनेसडे है और वो साल लीप ईयर है, इसका मतलब साल का पहला दिन अगर हमारा वेडनेसडे है तो जो लास्ट डे होगा 100%, जो लास्ट डे होगा वो 100% First day, 100% First day plus one होगा। तो अगर यहां पर सा-, साल का पहला दिन अगर वेडनेसडे है तो 100% साल का आखिरी दिन थर्सडे होगा। यस, इस सवाल का सही जवाब A option. Got it dear all? भाई सी लीप ईयर है, साल का पहला दिन वेडनेसडे था तो साल का आखिरी दिन 31 दिसंबर 100% वेडनेसडे प्लस वन मतलब थर्सडे होगा। सो यस, इस सवाल का सही जवाब ए ऑप्शन। सेकंड्स में आंसर आ रहे हैं डियर, समझ में आ गया होगा, है ना। चलो जल्दी से बताओ इस सवाल का सही जवाब कौन सा ऑप्शन। ध्यान से रीड करो डियर, क्वेश्चन है डियर, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है डियर। यहां पे बोला है 31 दिस-, आ, जनवरी 2022 को मंडे है, 31 दिसंबर, आ, 31 जनवरी 2022 को मंडे है, तो बताइए 100 साल पहले कौन सा दिन रहा होगा। तो यहां पर हम 100 साल पहले की बात कर रहे हैं, हाँ, सिंपल सी बात समझना। तो 2022 से अगर तुम 100 साल पीछे आओगे, इसका मतलब तुम 100 सालों की बात कर रहे हो, और इन 100 सालों में 100% 2000 भी बीच में पड़ेगा, इसका मतलब यहां पे 25 लीप ईयर पड़ेंगे 100%। अगर 25 लीप ईयर पड़ रहे हैं, इसका मतलब बाकी बचे 75 साल नॉर्मल होंगे 100%। और एक लीप ईयर में हमारे पास 2 दिन एक्स्ट्रा होता है और एक नॉर्मल साल में हमारे पास एक दिन एक्स्ट्रा होता है। तो यहां पर लीप ईयर 25 है, इसका मतलब टोटल एक्स्ट्रा डे जो होंगे 25 दूनी 50 हो जाएगा डियर यहां पर, और एक नॉर्मल साल में एक होता है तो 75 साल में 75 एक कम 75 हो जाएगा डियर। तो ये 50 प्लस 25 मतलब 125 हो जाएगा, और 125 हमारा 7 से बड़ा है तो हम 125 को 7 से डिवाइड करेंगे। अगर हम 7 से डिवाइड करने जाएंगे डियर इसको, तो यहां पर जो बचेगा 100% वो इतना बचेगा, और अगर इसको आगे 7 से डिवाइड करेंगे तो इसका मतलब यहां पर जो रिमाइंडर बचेगा 100%, ध्यान से अगर नोटिस किया जाए तो यहां जो रिमाइंडर बचेगा वो बचेगा 6।
अगर यहां पर छह रिमाइंडर बचा है, सिंपल सी बात समझना डियर, अगर यहां रिमाइंडर छह बचा है इसका मतलब हम छह दिन पीछे की बात कर रहे हैं डियर। सिंपल सी बात हमको समझ में आती है। इसका मतलब या तो मंडे में आप छह दिन पीछे आ जाइए, है ना, या तो मंडे में आप छह दिन पीछे आ जाइए, या फिर छह दिन पीछे का मतलब माइनस छह करेंगे, है ना, या तो मंडे में हम छह दिन पीछे जाएंगे या फिर हम मंडे में एक दिन जोड़ देंगे, बात एक ही हो जाएगी डियर हंड्रेड परसेंट। तो यहां पर हम जब छह दिन पीछे जाएंगे, मंडे से छह दिन पीछे, सो हंड्रेड परसेंट वो ट्यूसडे बनेगा। यस, इस सवाल का सही जवाब सी ऑप्शन। सिंपल सा क्वेश्चन था डियर, आपसे बोला था इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को मंडे है, तो बताइए क्या दिन होगा सौ साल पहले। सौ साल पहले मतलब अगर इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को मंडे था तो इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बाईस को कौन सा दिन होगा? तो सिंपल सी बात बताओ, यहां तुम सौ साल पीछे गए, इन सौ सालों में एक तुम्हारा दो हज़ार साल भी पड़ेगा, मतलब इन सौ सालों में पक्की बात है पच्चीस लीप ईयर पड़ेंगे और पचहत्तर नॉर्मल साल पड़ेंगे। एक लीप ईयर में दो दिन एक्स्ट्रा होते हैं, पच्चीस साल में पचास दिन हो जाएंगे डियर, और एक नॉर्मल साल में एक दिन होता है, पचहत्तर साल में पचहत्तर हो जाएंगे डियर, मतलब एक सौ पच्चीस हो गया। और एक सौ पच्चीस को अगर सात से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा छह। अब रिमाइंडर बचा छह, तो इसका मतलब या तो तुम छह दिन पीछे चले जाओ या एक दिन आगे बढ़ जाओ, बात एक ही है, क्योंकि गोला तो सात दिन का होता है डियर, हंड्रेड परसेंट सात दिन का वीक होता है डियर। समझ में आई बात? तो यस, हमारा मंडे माइनस छह करेंगे तो भी ट्यूसडे आएगा और मंडे प्लस वन करेंगे तो भी ट्यूसडे आएगा। सो यस, इस सवाल का सही जवाब ए ऑप्शन। समझ में आया डियर? सेकंड्स में आंसर आ रहे हैं, वेरी नाइस, बहुत प्यारा कंसेप्ट था डियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर सेकंड्स में दो डियर, फटाफट से बताओ। आ, दो हज़ार सत्रह कैसा साल है? नॉर्मल साल है, तो जो साल का पहला दिन होगा वही साल का आखिरी दिन होगा। तो पहला दिन अगर मंडे है तो आखिरी दिन भी मंडे होगा। यस, इस सवाल का सही जवाब A option. Got it dear all, very good, बहुत ही बढ़िया डियर। सो बहुत ही बहुत धन्यवाद डियर आप सभी लोगों का सेशन में जुड़ने के लिए। हमने कैलेंडर की बहुत प्यारे क्वेश्चंस किए, आई होप आपको ये वीडियो बहुत फायदा देके जाएगा। और अगर आपको रेगुलर चीजें करनी है तो रोज सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पर जुड़िए और आप डेफिनेटली बहुत फायदा उठा सकते हैं हमारे शानदार सेशन के साथ। So thank you dear all, it's my great pleasure to teach all of you dear. अब हम लेंगे अगले सेशन में शानदार क्वेश्चन के साथ। कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएं सेशन कैसा लगता है डियर, प्लीज रिप्लाई किया कीजिए। Thank you dear all.